नमस्कार मैं रवी कुमार लेक्चरर कंप्यूटर साइन्स जीपीसी डुंगरपूर आज की इस वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे ओब्जेक्ट ओरियंटेड प्रोग्रामिंग यूजिंग C++ इसमें हम C++ का ओर्वीू देखेंगे और C++ में काम आने वाले डेटा टाइप्स को देखेंगे साथ ही C++ में जो ओपरेटर्स काम में लेते हैं उनको स्टड़ी करेंगे तो ओब्जेक्ट ओरियंटेड प्रोग्रामिंग है वो एक स्टाइल है एक सेरी है प्रोग्रामिंग की जिसमें क्लासेज होती है ओब्जेक्ट होते है इन्हेरिटेंस प्रोपर्टी होती है पॉलिमॉर्फिजम होती है एब्स्ट्रेक्शन होता है एन्कैप्सूलेशन होत पहले जो object oriented programming का overview था उसमें हम देख चुके हैं तो ये सारी property जाए वो C++ में भी होगी क्योंकि C++ भी एक object oriented programming language है C++ एक static रूप से compile static रूप से type, compile और सामाने उद्दिश ये case sensitive और free form programming language है और ये support करती है procedure और object oriented और generic programming को C++ को हम middle level language कहते हैं क्योंकि इसमें high level language और low level language दोनों के features होते हैं C++ को बजार ने श्ट्रो श्ट्रप द्वारा डवलप किया गया था 1979 में न्यू जर्सी में, मुरे हिल में, बेल लेब्स में और ये C language को enhance करके बनाई गई थी मूल रूप से शुरू में इसका जो नाम रखा गया वो था C with Classes, लेकिन बाद में इसका नाम बदल कर C++ कर दिया गया अब क्योंकि हमने C language को enhance करके C++ बनाई है, इसका मतलब C++ है, वो C का एक सूपर सेट है इसका मतलब हम virtually ये कर सकते हैं, कि कोई भी legal C program होता है, वो legal C++ program होता है सूपर सेट का मतलब ये हो गया, कि C language की feature तो है, उसके अलावा कुछ और है C तो completely ऐसी के C है C++ में, इसका मतलब कोई भी C language का program है, वो तो C++ में चलेगा ही चलेगा और उसके अलावा भी नए features जोड़ सकते हैं तो हमने C++ को C का सूपर सेट का है, तो C को हम C++ का सबसेट भी कह सकते है अब हमने एक word देखा था, statically typed language is C++ तो इसका मतलब क्या है, statically typed का मतलब ये है, कि जो इसकी type checking होती है वो compile time के दोरान ही check हो जाती है static typing में जो type checking होती है data की, वो compile time के दोरान ही check हो जाती है जबकि dynamically typed जो language होती है, उसके अंदर data की type checking अब वो run time पर होती है अब data types कौन कौन से होते हैं C++ में देखिए हम variables बनाते है identifyers बनाते है, variables बनाते है तो variables को store करने के लिए data type की हमें जरूरत होती है क्योंकि एक variable में किस type का data आएगा, उसका domain क्या रहेगा, उसकी range क्या रहेगी इसको decide करने के लिए data type बताना जरूरी है तो हम कह सकते हैं कि data प्रकारों का उप्योग है, वो variable को store करने के लिए किया जाता है जब भी एक variable C++ में define किया जाता है, तो compiler उस variable के लिए कुछ memory allocate करता है जो data प्रकार के आदार पर होती है जिस तरह का data type होगा, उतनी memory allocate कर देंगे integer है, तो integer का जितना byte होता है, उतना करेंगे float है, तो float जितना byte लेगा, उतना byte memory allocate करेंगे प्रतेग जो data प्रकार है, वो अलग-अलग memory amount की उनको जर्रत होती है अब basically जो C++ में data types होते हैं, उनको हम समझने के लिए तीन तरह से हम classify कर सकते हैं, primary, derived और user defined primary है उसमें integer, character, boolean, floating point, double floating point, void, wide character derived, derived के अंदर function, array, pointer, reference और user defined के अंदर class, structure, union, enum, type div basically जो data types होते हैं, उनको ही जानते हैं, तो हम primary data types को एक एक करके देखते हैं, int, int होता है 4 byte का, और यह store करता है, wall number को, जैसे 1, 2, 3, 4, 5, 0, minus 1, minus 2, तो without decimal numbers होते हैं, integer, float, float भी 4 byte का होता है, और यह store करता है, fractional numbers को, जिसके अंदर की decimal होता है, और यह sufficient होता है, seven decimal digits को store करने में, double, double होता है 8 byte का, यह भी fractional number को store करता है, लेकिन इसकी range ज्यादा होती है, जहाँ float में seven decimal digits को store कर पारते हैं, यह 15 को करते हैं, तो वो 4 byte का था या 8 byte का, तो range, जब बड़ा number को लेना होता है, तो range बढ़ जाती है, बूलियन होता है, बूलियन में true या false आता है, तो यह सिर्फ एक बाइट की ज़रूरत होती है, care character के अंदर एक बाइट की ज़रूरत होती है, यह single character को store करता है, अब है operators, operator एक symbol होता है, जो compiler को यह बताता है, कि कौन सी mathematical या logical manipulation perform करनी है, operands पर, तो C++ में खुब सारे built-in operators है हमारे पास, आईए हम एक एक करके उनको देखते हैं, तो manually हमने इनको classes में divide कर रखा है, arithmetic operators, relational operators, logical operators, bitwise operators, assignment operators, और miscellaneous operators, तो हम logical operators देखते हैं, logical operators है, वो हम use करते हैं, दो variables के बीच में, या उससे ज़्यादा या कम, जो logic होता है, तो variables या values होती हैं, उनकी बीच में logic देखते हैं, जैसे, ampersand, ampersand, इसका मतलब होता है, end, तो अगर दोनो statements हैं, वो true हैं, तब यह true हो जाएगा, और दो खड़ी line है, यह होता है, logical or, यह true return करेगा, अगर दोनों conditions में से कोई भी एक condition true हो गई तो, note, logical note है, वो reverse करता है, toggle कर देता है, false को true, true को false, arithmetic operators, arithmetic में plus, इससे addition होता है, x plus y को जोड़ देगा, minus, subtraction, x minus y, star, multiplication, x और y को multiply कर देगा, slice, slice में division होता है, x को y से divide करेगा, modulus, modulus return करेगा, division के बाद में, जो remainder होता है, दसे x, modulus y, x की value मान लिजे 5 है, और y की value 2 है, तो 5, modulus 2, तो 2 का 5 पर भाग देंगे, तो 2 बार जाएगा, और 1 remainder रहेगा, sales पल, तो modulus 1 return करेगा, जबकि division कर रहा था, कितनी बार divide गिया है, दो बार, plus plus, increment, increase the value of a variable by 1, तो ये increment और decrement दोनों है, increment में plus a कर देंगे, decrement में minus 1 कर देंगे, और इसमें भी दो टाइप का होता है, pre और post, अगर plus plus पहले लगा दिया variable के, तो pre हो गया, और अगर बाद में लगा था, तो post, pre और post में अंतर ये होता है, कि pre करते हैं, उसमें पहले increment ये decrement होता है, बाद में उस variable की value काम में आते हैं, जबकि post में variable पहले काम में ले ले जाता है, जबकि उसका इंक्रिमेंट डिक्रिमेंट बाद में करते है bitwise operators bitwise operators वो bits पर performance देते हैं perform करते हैं bit by bit जैसे हमने logical and और और देखा था यहाँ पर bitwise काम करेंगी जैसे a और b दो नमबर है a को 60 लिया है b को 13 लिया है उनको हमने binary format में लिखाए अब a and b करेंगे तो दोनों का bitwise end करके दे देंगी तो दोनों में जहाँ one one है वहाँ one रहेगा बाकि zero हो जाएगा तो यहाँ पर right से left अगर चलते हैं तो first second third और fourth position पर one one है तो सिर्फ third और fourth पर one one है बाकि zero हो गया और और के अंदर दोनों में से कहीं भी one आएगा तो one कर देंगे तो यह bitwise m% है वो binary end operator copy करेगा bit को result में अगर दोनों operands में bit exist करती है तो binary or है उसमें copy करेगा दोनों में से किसी में भी अगर bit one हो गई तो cap symbol जो है वो अकजोर है वो copy करेगा अगर दोनों bits है वो different हुई तो note है tilt symbol यह once compliment करेगा यह क्या करेगा flipping कर देगा bits की one को zero zero को one less than less than यह करेगा left shift यह left shift कर देगा एक एक position से सारी bits सा वो left में shift हो जाएगी और जब भी हम left में shift करते हैं इसका महला होता है two से multiply करना जैसे binary चलते है right to left चलते है तो पहली position में टू की पावर जीरो फिर तूसरी पर टू की पावर वन फिर टू की पावर टू तो जीरो वन टू फोर एट चलते हैं तो ज़स यह से left में जाएंगी वो number है वो टू से multiply होता जाएगा तो अगर किसी number को two से multiply करना है तो हम क्या करेंगे उसको एक बार left shift कर देंगे right shift greater than greater than इससे right में shift होगा right में shift करने का मुला 2 सी divide कर दिया तो किसी number को वगर 2 सी divide करना है तो हम उसको एक बार right shift कर देंगे 2 सी divide हो जाएगा assignment operator assignment operator है वो हम यूज करते हैं किसी variable में value assign करने के लिए जसे से example में हम देख सकते हैं int x equal to 10 इसका अमलब 10 है वो x के अंदर assign कर दिया हमने relational comparison operators अब ये relational में कैसे देखते हैं equal to दो बार equal to equal to का sign आता है उसको equal to बोलते हैं तो x equal to equal to दो बार assign लगा है इसको equal to बलेंगे तो x equal to y है अगर दोनों बराबर होंगे तब one return करेगा not equal to not equal to में दोनों बराबर नहीं होंगे तब one return करेगा या true return करेगा greater than अगर x greater than y तब true return करेगा less than if x is less than y then true return करेगा greater than equal to इसका अमलब greater than or equal to x बड़ा है y से तो भी true आएगा और बराबर है तो भी true less than or equal to अक्स है या तो y से चोटा होगा या y के बराबर होगा दोनों case में ही किसी एक case में true होने पर true आएगा manipulators manipulators are operators used in C++ for formatting output तो data को formatting करने के लिए जो operators हम कामें लेते हैं उनको manipulators बोलते है अब data को programmer वो अपनी choice के अनुसार manipulate करता है जैसे andl manipulator andl को हम बोलते है line feed operator ये act करता है line feed operator की तरह जहाँ भी हम andl यूज करेंगे तो वो line को feed कर दे आगे को और नया जो statement आएगा वो next line वे नीचे print होगा andl की जगर हम backslash n है वो भी कामें ले सकते हैं set w manipulator set w manipulator है वो set करता है minimum field width set fill manipulator set fill manipulator set fill manipulator हम यूज करते हैं set w के साथ में ही अगर कोई value है वो entirely fill नहीं कर पाती है तो हम character specify करते हैं set fill argument में ताकि उससे हम जो blank spaces को fill कर सके हैं आज के इस video में बस इतना ही थिर नहीं जो अधि क्रता है